Control system में हमने अभी तक ट्रांसफ़र फंक्शंस निकालना सीखा आ, कुछ सर्किट्स का, जो कि मैंने आपको पहले वीडियो में बता चुका हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो वो देख लीजिएगा। उसके अंदर मैंने आपको डिफरेंशियल इक्वेशंस की मदद से ट्रांसफ़र फंक्शन निकालने का मेथड बताया था। मैंने आपको बताया था कि आगे आने वाले मेथड्स में ब्लॉक डायग्राम्स हम देखेंगे, सिग्नल फ्लो ग्राफ्स देखेंगे, जिसके अंदर भी हम ट्रांसफ़र फंक्शन निकाल लेंगे, लेकिन अप्रोच अलग अलग होगी। तो ब्लॉक डायग्राम जो अप्रोच है ये वहाँ काम आती है जहाँ पर किसी सिस्टम के अंदर नंबर ऑफ कंपोनेंट्स जो होते हैं वो बहुत ज़्यादा अमाउंट में होते हैं, जहाँ पर हम एक एक कंपोनेंट के लिए डिफरेंशियल इक्वेशंस लिख करके उनको आपस में मैनिपुलेट करके सॉल्व करना बहुत मुश्किल हो जाता है और एरर के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। ऐसे सिचुएशन में हम ब्लॉक डायग्राम अप्रोच को फॉलो करते हैं। यहाँ पर हम जो कंपोनेंट्स होते हैं उनके फंक्शंस को ब्लॉक्स के अंदर शो करते हैं, एक ब्लॉक का फिगर बनाते हैं, फिर बाद में block diagram reduction टेक्निक्स जो हम आगे आने वाले वीडियोस में देखेंगे, उन टेक्निक्स की मदद से उस बड़े सिस्टम को छोटा सिस्टम बनाते हैं और फाइनली एक ट्रांसफर फंक्शन हम उस सिस्टम का निकाल देते हैं। तो ये अप्रोच आगे आने वाले वीडियोस में आपको देखने को और अच्छे से मिलेगी। इसमें मैं बेसिक आपको बताऊंगा। तो अगर आपको अभी शुरू के वीडियोस में अगर कोई भी बात समझ में नहीं आती है तो उससे घबराने की कोई ज़रूरत नहीं है, आगे आने वाले वीडियोस में आपको समझ में आ जाएगा। जैसे जैसे हम एग्जाम्पल करेंगे, कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको बताऊंगा, उन एग्जाम्पल्स को देख करके आपको ब्लॉक डायग्राम बहुत ही ईजीली क्लियर हो जाएगा। ब्लॉक डायग्राम का जो टॉपिक है ट्रांसफर फंक्शन निकालने का, ये वाला जो टॉपिक है, ये टॉपिक आपको पूरे मार्क्स दिलाता है यूनिवर्सिटी एग्जाम्स में। तो इस टॉपिक को पूरा पढ़ना बहुत ज़रूरी है और बहुत इजी है। ये सबसे इजी टॉपिक आप कह सकते हो control system का। तो इसमें आपके मार्क्स कहीं भी डिडक्ट होने के चांस नहीं होते हैं। ब्लॉक डायग्राम जो है ये एक पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है। यहाँ पर मैंने लिख रखा है पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है। इसका मतलब है कि ऐसा रियलिटी में कुछ एग्जिस्ट नहीं करता है, ये सिर्फ और सिर्फ एक अप्रोच है जिससे कि हम सिस्टम का ट्रांसफर फंक्शन आसानी से निकाल सकते हैं। हर कंपोनेंट के फंक्शंस को हम ब्लॉक्स में शो करते हैं। इसका मतलब ये है कि हम फिजिकल पैरामीटर्स या फिजिकल कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में बात नहीं करते हैं। जैसा कि अगर मैं आपको बताऊं कि मैंने पहले वीडियो में आपके पास वाटर टैंक एग्जांपल एक लिया था, जिसके अंदर मैंने आपको क्लोज लूप और ओपन लूप सिस्टम की बातें की थी। वहां पर भी मैंने ये नहीं बताया था आपको कि जो वाटर टैंक है उसके अंदर कितना पानी हम भर रहे हैं, ये हमने ब्लॉक के अंदर शो नहीं किया था। वहां पर हमने सिर्फ और सिर्फ ब्लॉक बनाया, उसके अंदर लिखा प्लांट, ब्लॉक बनाया उसके अंदर लिखा कंट्रोलर, ब्लॉक बनाया उसके अंदर लिखा सेंसर। हमने यहाँ पर बिल्कुल भी ये नहीं बताया था क्या इसकी जो भी फिजिकल पैरामीटर्स है, क्या इसकी शेप है, क्या इसकी साइज है, ये सारी चीज़ें हमने डिस्कस नहीं की थी। सिर्फ इतना बताया था कि ये प्लांट है, ये कंट्रोलर है, ये सेंसर है। तो इसका मतलब ये है कि ये जो ब्लॉक्स होते हैं ये सिर्फ और सिर्फ फंक्शनल पैरामीटर्स की बातें करते हैं, फिजिकल पैरामीटर्स आप ब्लॉक डायग्राम से पता नहीं कर सकते हो। ट्रांसफर फंक्शन निकाल सकते हो, लेकिन फिजिकली या पर्टिकुलर जो सिस्टम के इंटरनल पैरामीटर्स होते हैं उनके बारे में ज़्यादा बात नहीं कर सकते हो। जैसे जैसे हम आगे पढ़ेंगे आपको और अच्छे से क्लियर होता जाएगा। There is no loading. Loading का मतलब ये होता है कि जब भी कोई सिग्नल एक जगह से दूसरी जगह जाता है तो उसके अंदर कुछ वर्क डन वहां पर होता है। तो ब्लॉक डायग्राम जो है ये एक पिक्टोरियल रिप्रेजेंटेशन है, सिर्फ हम पेपर पर काम कर रहे हैं, ऐसा कुछ फिजिकल या रियलिटी में एग्जिस्ट नहीं करता है ब्लॉक डायग्राम जैसा। तो हम यहाँ पर लोडिंग को कंसिडर नहीं करते हैं। जब भी कोई एक सिग्नल दूसरी जगह जाता है तो उसके अंदर वर्क डन नहीं होता है, एज it is जो सिग्नल है वो का वो सिग्नल दूसरी जगह पहुंच जाएगा, कुछ भी उसके अंदर एनर्जी खर्च नहीं होगी। बात समझ में आ गई। More than one block diagrams can be drawn for the same system. इसका मतलब यह है कि एक ही सिस्टम के लिए एक से ज्यादा ब्लॉक डायग्राम्स आप बना सकते हो। अब मैं आपको ब्लॉक डायग्राम्स के कुछ बेसिक फंडामेंटल्स या बेसिक कंपोनेंट्स की बात करता हूं जो कि बहुत ज़रूरी होते हैं। जैसा कि पहला होता है ब्लॉक। ब्लॉक क्या होता है? इस ब्लॉक के अंदर हम उस कंपोनेंट को या उसके फंक्शन को लिखते हैं, शो करते हैं। यहाँ पर तो मैंने सिंपली एक जो आपको एग्जांपल के तौर पे बता दिया कि जीएस जो है ये ट्रांसफर फंक्शन है इस, इस, इस ब्लॉक का, सीएस आउटपुट है, ये इनपुट है आरएस, तो यहाँ पर जो ट्रांसफर फंक्शन होगा वो हो जाएगा सीएस अपॉन आरएस। दूसरी बात है समिंग पॉइंट। जब भी ये समिंग पॉइंट जो है ये एक ऐसा मीटिंग पॉइंट है कुछ सिग्नल्स का जहां पर आपके सिग्नल्स ऐड हो सकते हैं, सब्ट्रैक्ट हो सकते हैं। तो इस चीज़ को देखकर भी डरने की ज़रूरत नहीं है। आगे जब आप ब्लॉक डायग्राम देखोगे, जब मैं एग्जांपल्स आपको करवाऊंगा तो बहुत अच्छे से सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। ये आपके लिए बहुत आसान टॉपिक्स बनने वाले हैं आगे जाके। आप इनके बारे में कुछ आपको ये याद करने की ज़रूरत नहीं है कि समिंग पॉइंट क्या होता है, ये अपने आप आपके माइंड में फिट हो जाएगा जब मैं कुछ एग्जाम्पल्स आपको करवाऊंगा। तो समिंग पॉइंट पर जैसा कि हमने यहाँ पर देखा कि एक सिग्नल आया आर एस, एक आया सी एस और एक आया बी एस। बी एस और आर एस दोनों पॉजिटिव सिग्नल है और ये नेगेटिव सिग्नल है। उसके बाद ये हमारा आउटपुट सिग्नल निकला ई एस। तो R S plus B S minus C S is equals to E S. ये सिंपल इक्वेशन आप यहाँ पर इसको देख करके लिख सकते हो। समिंग पॉइंट पर हमेशा सिग्नल्स ऐड या सब्ट्रैक्ट हो सकते हैं। थर्ड, थर्ड जो बात आती है वो आती है take off point. Take off point का मतलब ये है कि आप किसी भी आउटपुट सिग्नल को किसी भी ब्लॉक डायग्राम के अंदर किसी भी आउटपुट सिग्नल को एक से ज़्यादा जगह ले सकते हो आप। जैसा कि हमारे पास एक आउटपुट सिग्नल आया सी एस, तो इस सी एस को मैंने तीन जगह दे दिया, यहाँ से निकाल के इधर दे दिया, यहाँ से निकाल के इधर दे दिया और यहाँ से निकाल के इधर दे दिया। ऐसा नहीं है कि एक आउटपुट सिग्नल आया, जैसा कि ये वाला आउटपुट सिग्नल हमारे पास आया, इस आउटपुट सिग्नल को मैंने इधर भी इसको दे दिया, इस ब्लॉक थ्री को भी दे दिया और आउटपुट के यहाँ पर अगर मैं एक और ब्लॉक बना दूं तो उस ब्लॉक को भी मैं यहाँ पर दे सकता हूँ। इस तरीके से हम यहाँ पर एक सिग्नल, एक आउटपुट सिग्नल को दो तीन जगह या उससे भी ज़्यादा जगह दे सकते हैं। इसको हम बोलते हैं take off point. Take off point मतलब आउटपुट को ले लिया वहां से, इसका मतलब है एज it is value जो है वैल्यू चेंज नहीं होगी और उस वैल्यू को आप दो तीन जगह दे सकते हो। इसका मतलब होता है टेक ऑफ पॉइंट।
फॉरवर्ड पाथ की अगर हम बात करें तो अगर आपका सिग्नल इनपुट से आउटपुट की तरफ जा रहा है, जैसा कि हम यहाँ पर देखें तो ये एरो जो है इसको हम सिग्नल बोलते हैं, तो ये सिग्नल देखिए एंटर हो रहा है, इधर से जा रहा है, इधर से जा रहा है, तो ये आउटपुट की तरफ जा रहा है, इसका मतलब ये फॉरवर्ड पाथ है। अगर आपका सिग्नल आउटपुट से इनपुट की तरफ जा रहा है, जैसा कि इस वाली दिशा में हो रहा है, ये उल्टी दिशा में जा रहा है, इसका मतलब होगा फीडबैक पाथ। अब फॉरवर्ड पाथ के गेन को हम जीएस बोल देते हैं और फीडबैक पाथ के गेन को हम एचएस बोल देते हैं। इसका मतलब है कि ये जो फॉरवर्ड पाथ का गेन हो गया, जीएस हो गया, एचएस हो गया, ये सारी बातें मैंने आपको फर्स्ट वीडियो में ऑलरेडी बताया हुआ हूँ, सारी चीज़ें मैं डिस्कस कर रखा हूँ आपसे। क्लोज लूप और ओपन लूप सिस्टम जब मैंने आपको बताया था, उसके बाद मैंने इसका डेरिवेशन भी किया था आपके लिए क्लोज लूप सिस्टम का, तो वहाँ पर हमारे पास क्लोज लूप सिस्टम का ट्रांसफर फंक्शन आया था। उसके बाद हमने ओपन लूप सिस्टम का भी डेरिवेशन किया था और फिर हमने बाद में सेंसिटिविटी एनालिसिस करके ये भी देखा था कि फीडबैक लगने से क्या फ़ायदा होता है और फीडबैक हटने से क्या नुकसान हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें हम पहले डिस्कस कर चुके हैं। अगर आपने control system की सीरीज़ के शुरू के वीडियोज़ अभी तक नहीं देखे हैं तो आप उनको देख लीजिएगा। इस वीडियो के बाद मैं आपको बताऊंगा कि जब बड़े-बड़े ब्लॉक डायग्राम्स हम बनाते हैं, जैसा कि ये वाला ब्लॉक डायग्राम हमने बनाया, तो इसको सॉल्व कैसे करेंगे। जब क्वेश्चन आएगा आपके पास, इस वीडियो से रिलेटेड कोई क्वेश्चन नहीं आएगा एग्जाम में, लेकिन ये वीडियो देखना बहुत ज़रूरी था। जब हमारे पास क्वेश्चन ऐसा आएगा, कुछ इस तरीके का आ जाएगा और बोल दिया जाएगा कि इसका ट्रांसफर फंक्शन निकाल के हमको बताओ, तो उसके अंदर हम देखेंगे कि इन दोनों ब्लॉक्स के साथ कैसे हम डील कर सकते हैं, बाद में जो इन दोनों का रिजल्टेंट आएगा उसको इस ब्लॉक के साथ डील करके कैसे डील कर सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हम नेक्स्ट वीडियोस में देखेंगे। कुछ एग्जाम्पल्स मैं आपको बताऊंगा, उनसे आपको चीज़ें और ज़्यादा क्लियर होंगी। अगर आपको कोई डाउट आता है तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो, टेलीग्राम पर हमारे चैनल को ज्वाइन कर सकते हो और फेसबुक ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, वेबसाइट पर जाकर के हमारे क्विज आप दे सकते हो वहाँ पर।